हाय फ्रेंड्स, आप सभी का आपके अपने YouTube channel upscinfo24 में स्वागत है। तो दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और खुश होंगे। फ्रेंड्स, ये जो वीडियो है PGT नागरिक शास्त्र का भाग 168 है। तो अगर आप TGT, PGT, ltgrade, GIC और KVS एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। दोस्तों, आज का जो वीडियो है ये 271 नंबर से शुरू होगा। तो दोस्तों, वीडियो के अंत तक बने रहिए और अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज का पहला नंबर क्वेश्चन जो 271 से शुरू हो रहा है। क्वेश्चन है फ्रेंड्स, निम्नलिखित विचारों में से किसे लोकतंत्र एवं तानाशाही दोनों का तानाशाही जनक माना जाता है? निम्नलिखित में से किस विचारक को लोकतंत्र एवं तानाशाही दोनों का जनक माना जाता है, ये आपको बताना है। ऑप्शन ए है रूसो, ऑप्शन बी है प्लेटो, ऑप्शन सी है T H Green, option D है बोदा। तो आंसर हो जाएगा दोस्तों ए रूसो। रूसो को जो है लोकतंत्र एवं तानाशाही दोनों का जनक माना जाता है। तो आंसर हो जाएगा रूसो, ऑप्शन ए सही है। आगे देखते हैं एक 272 नंबर क्वेश्चन है फ्रेंड्स, हाब्स की पुस्तक लेवियाथन को निम्नलिखित में से किसने जलाया था? हाब्स की पुस्तक लेवियाथन को निम्नलिखित में से किसने जलाया था, ये बताना है। ऑप्शन ए है क्रामवेल ने, ऑप्शन बी है करेरेंडन ने, ऑप्शन बी है रॉबर्ट, सी है रॉबर्ट वालपोल ने, ऑप्शन डी है लॉक के अनुयायियों ने। तो किसने जलाया था दोस्तों? तो आंसर आपका बी सही हो जाएगा, क्लेरेंडन ने जलाया था। तो हाब्स जो पुस्तक थी, हाब्स की पुस्तक लेवियाथन थी, उसको क्लेरेंडन ने जलाया था। तो ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं दोस्तों, 273 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित है? जो सही सुमेलित है उसको बताना है, बाकी के सभी गलत हैं। तो ऑप्शन ए है John Locke two treatise on government, जो जॉन लॉक की पुस्तक है वो टू ट्रीटीज ऑन गवर्नमेंट है, तो हाँ ये पुस्तक है इनकी, जॉन लॉक की पुस्तक का नाम है। बाकी के सब जो ऑप्शन है वो गलत मिलान है, लेकिन जो सही मिलान है वो ऑप्शन ए सही है, जॉन लॉक की पुस्तक का नाम है टू ट्रीटीज ऑन गवर्नमेंट। इधर जो है रिपब्लिक जो है प्लेटो की पुस्तक है, ठीक है, अरस्तु की नहीं है, तो ये सब याद रखना है। आगे चलते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन है 274 नंबर, प्लेटो के रिपब्लिक का उपशीर्षक है। जो प्लेटो के रिपब्लिक का उपशीर्षक क्या है ये बताना है। ऑप्शन ए है न्याय से संबंधित है, ऑप्शन बी है शिक्षा से संबंधित है, ऑप्शन सी है साम्यवाद से संबंधित है, ऑप्शन डी है दार्शनिक राजा से संबंधित है। तो आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका ए सही हो जाएगा, न्याय से संबंधित है। जो प्लेटो की पुस्तक है रिपब्लिक, वो उसका जो उपशीर्षक है वो न्याय से संबंधित है, न्याय है। आगे चलते हैं 275 नंबर देखते हैं। निम्नलिखित में से किसका उदारवाद से मेल नहीं है? निम्नलिखित में से किसका उदारवाद से मेल नहीं है ये आपको बताना है। ऑप्शन ए है बुर्जुआ राज्य, ऑप्शन बी है प्रतिनिधि सरकार, ऑप्शन सी है लोक कल्याणकारी राज्य, ऑप्शन डी है सीमित सरकार। तो आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका बी सही, ए सही हो जाएगा, सॉरी ए सही है। उदारवाद का जो है जो मेल नहीं खाता है वो क्या है? बुर्जुआ राज्य। ये कहीं ना कहीं बुर्जुआ राज्य की जो अवधारणा है वो थोड़ा सा कार्ल मार्क्सवाद से संबंधित है। बाकी के सब तीनों क्या है उदारवाद से संबंधित है, इसलिए आंसर आपका ए सही हो जाएगा। बुर्जुआ जो है उदारवाद से मेल नहीं खाता है, ऑप्शन ए सही है। आगे देखते हैं दो सौ छिहत्तर नंबर क्वेश्चन है, प्राकृतिक कानून तथा नागरिक कानून दोनों एक दूसरे में निहित है, यह कथन किसका है? प्राकृतिक कानून तथा नागरिक कानून दोनों एक दूसरे में निहित है, यह कथन किसका है ये बताना है। ऑप्शन ए है हीगल का, ऑप्शन बी है हॉब्स का, ऑप्शन सी है लॉक का, ऑप्शन डी है रूसो का। तो ये कथन किसका हो जाएगा दोस्तों? तो दो सौ छिहत्तर का सी सही है, लॉक का। ये कथन किसका है? तो लॉक महोदय का है कि प्राकृतिक कानून तथा नागरिक कानून दोनों एक दूसरे में निहित है, इस कथन को लॉक ने कहा था। ऑप्शन सी सही है। आगे देखते हैं दो सौ सतहत्तर नंबर, निम्नलिखित में से कौन संशोधनवादी मार्क्सवादी है? निम्नलिखित में से कौन संशोधनवादी मार्क्सवादी है ये बताना है। ऑप्शन ए है लास्की, ऑप्शन बी है ग्रामसी, ऑप्शन सी है स्टालिन, ऑप्शन डी है बुल बुल्गानिन। तो ऑप्शन आपका बी सही हो जाएगा, ग्राम ग्राम्सकी ग्राम्सकी आपके जो हैं संशोधनवादी मार्क्सवादी हैं, आपके बी सही हो जाएंगे। आगे चलते हैं दो सौ अठहत्तर नंबर क्वेश्चन देखते हैं। फांसीवाद पृष्ठपोषक है। फांसीवाद किसका पोषक है, किसका वो हिमायती है या किसका ये सिद्धांत किस पे मतलब बेस है, किस पे निर्धारित है, ये बताना है। ऑप्शन ए है राज्य की प्रशांति का, ऑप्शन बी है व्यक्ति की गरिमा का, ऑप्शन सी है प्रतिनिधित्व लोकतंत्र का, ऑप्शन डी है संसदीय शासन का। तो आपको मालूम होगा कि जो फांसीवाद है वो राज्य की प्रशांति का है, वो राज्य को सर्वोपरि मानता है और राज्य से बढ़कर कुछ नहीं है, ऐसा फांसीवाद है। इसीलिए ये फांसीवाद का जो जन्म हुआ था इटली में हुआ था, किसके द्वारा किया गया था? मुसोलिनी द्वारा किया गया था। इसको आप याद रखेंगे। आगे चलते हैं दो सौ उनहत्तर उन्यासी नंबर, हॉब्स के अनुसार प्राकृतिक अवस्था अंतकाल तक चलती चल सकती थी यदि मनुष्य निम्नलिखित में से एक कारक नहीं होता। हॉब्स के अनुसार जो प्राकृतिक अवस्था थी वो अंतकाल तक चल सकती थी यदि मनुष्यों में निम्नलिखित में से एक कारण नहीं होता। क्या कारक था या क्या कारण था जिससे कि वो प्राकृतिक अवस्था से निकलकर एक राज्य की उत्पत्ति हुई, ऐसा क्या कारण था, उसमें क्या था? जबकि वो लोग बर्बर ही थे, असभ्य थे, तो ऐसा कुछ था जो उसने प्राकृतिक अवस्था से निकल पाया, ऐसा क्या कारण था? ऑप्शन ए है आशा, ऑप्शन बी है लालच, ऑप्शन सी है विवेक तथा हिंसात्मक मृत्यु का भय, ऑप्शन डी है झगड़ालू प्रवृत्ति। तो आंसर आपका सी सही हो जाएगा, विवेक। विवेक तथा हिंसात्मक जो मृत्यु का भय था उससे लोग, वही ऐसा एक कारण था जिससे डर कर लोगों ने क्या किया कि एक राज्य की स्थापना कर ली उससे उब कर। आगे चलते हैं, 280 नंबर क्वेश्चन है, हॉब्स ने शासक की निरंकुशता को उचित ठहराया इस अधिकार पर कि राजा एक ही शाही व्यक्ति होता है, राजा को जनता ने चुना है, जनता शासन करने में अक्षम है, मानव प्रकृति झगड़ालू एवं दुष्कर्मी होती है। तो 280 का आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? डी सही हो जाएगा कि मानव की जो प्रवृत्ति है वो कैसी होती है, झगड़ालू एवं दुष्कर्मी होते हैं। तो इसीलिए निरंकुश शासन को क्या ठहराया हॉब्स ने? सही ठहराया, उचित ठहराया। हॉब्स ने शासक को निरंकुशता को उचित ठहराया इस अधिकार पर कि मानव प्रकृति जो है झगड़ालू एवं दुष्कर्मी होती है, इस आधार पर उसने निरंकुश शासक को उचित ठहराया। तो फ्रेंड्स ये थे 10 क्वेश्चन। हम उम्मीद करते हैं कि ये जो क्वेश्चन होंगे वो आपको पसंद आए होंगे। अगर वीडियो के अंत तक आप आ गए हैं फ्रेंड्स तो आप वीडियो को लाइक कर दें दोस्त, अगर थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो। और वीडियो पे अगर आप नए हैं चैनल पे इस, तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें जिससे कि नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों आप सभी लोग अच्छे से रहें, खुश रहें, ठंडी में अपना ध्यान रखें, परिवार का ध्यान रखें और पढ़ाई भी करते रहें। इसी उम्मीद में करते रहें। आपका असिस्टेंट प्रोफेसर जो है फरवरी के लास्ट तक हो, होने का उम्मीद है और Kvs एग्जाम दे रहे हैं तो उसका भी होने का फरवरी के लास्ट तक मान लीजिए होगा या नहीं, लेकिन एक है कि वही होगा फरवरी के लास्ट तक उम्मीद जताया जा रहा है। अभी डेट नहीं आया है लेकिन उम्मीद है। उसी तरह आपका जो TGT PGT है उसका फरवरी या मार्च तक कर लीजिए, मार्च में होगा क्योंकि फरवरी में एग्जाम भी होने वाले हैं बोर्ड के, यूपी बोर्ड के, तो जो TGT PGT का है वो मार्च के बाद हो सकते हैं या मार्च में हो सकते हैं। तो दोस्तों इसी उम्मीद के साथ कि आप सभी लोग मन से पढ़ रहे होंगे, अच्छे से पढ़ रहे होंगे, अपना जो 100% है वो पेपर के लिए दे रहे होंगे। दोस्तों थोड़ा भी टाइम मिले आप टाइम निकाल कर 10 मिनट 20 मिनट 1 घंटा जितना आपके पास टाइम है प्रयास करिए कि आप पढ़िए। बिना पढ़ने पढ़े आप परीक्षा नहीं क्रैक कर सकते। तो दोस्तों यही उम्मीद है कि आप लोग पढ़ रहे होंगे। नमस्कार।